अगर आप भी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, आप भी खांसते खांसते एकदम से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं और इस खांसी को आप बहुत जल्द ठीक करना चाहते हैं घर की रेमेडीज़ से, क्योंकि आपने बहुत सारी ऐसी खांसी के सिरप पी चुके हैं लेकिन फिर भी आपकी खांसी कम नहीं हो पाती है। ऐसे में घर की बनाई हुई रेमेडीज़ जो आप यूज़ करोगे तो यकीन मानिए आपकी खांसी को बहुत जल्द राहत मिलेगी। तो hi friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आपसे खांसी के लिए एक ऐसी रेमेडी यूज़ कर शेयर करूँगी आपसे, जिसे अगर आपने रेगुलर तरीके से इसे यूज़ किया तो यकीन मानिए खांसी हमेशा के लिए आपके जैसे कि पास से निकल जाएगी। तो अच्छा, इस आसान सी मेथड को, आसान सी रेमेडीज़ को बनाने में बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन इसे अगर आपने एक से दो बार ही पी लिया तो यकीन मानिए खांसी की आपकी बहुत जल्द छुट्टी हो जाएगी, क्योंकि ये रेमेडी बहुत ज़्यादा पावरफुल है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन करके तैयार हुआ रेमेडी जीरो कॉस्ट में, बिल्कुल भी इसमें कोई आपको बहुत सारा पैसे नहीं लग रही है, बहुत सारी इंग्रेडिएंट्स नहीं लग रही है, जीरो कॉस्ट में बन करके तैयार होने वाला ये रेमेडी बहुत ज़्यादा खास है। तो चलिए इस आसान सी रेमेडी को हम बनाना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहें कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना, लास्ट में एक प्यारा सा कमेंट करके फिर जाना। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ले लेंगे अमरूद के पत्ते, चूँकि आप देख सकते हो कि मैंने लिया है अमरूद के पत्ते। अमरूद के पत्ते आपके बहुत ज़्यादा जैसे कि कोमल पत्ते होते हैं, जो नए पत्ते होते हैं, जो ताज़ा ताज़ा पत्ते होते हैं, तो वो पत्ते आपको लेना है। बहुत ज़्यादा जैसे कि पुराने पत्ते होते हैं उसे नहीं लेना है, आपको नए पत्ते का यूज़ करना है। इस तरह से आप देख सकते हो कि मैंने कितने अच्छे पत्ते को लिया है, जो तुरंत में हाल ही में आ, हमारे जैसे कि पेड़ में हुई थी, उस पत्ते को हमने लिया है। दूसरा जो इंग्रेडिएंट्स फ्रेंड्स इसमें डालेंगे वो लेंगे अदरक। अदरक खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अदरक गर्म होता है, जिसके कारण ये खांसियों को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसलिए खांसी को ठीक करने में अदरक का भी बहुत बड़ा हाथ है। अदरक गर्म होता है, जिसे अगर आपने रेगुलर तरीके से यूज़ किया तो यकीन मानिए खांसियों की छुट्टी हो जाएगी। तो एक टुकड़ा हम अदरक लेंगे और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा अदरक हमें बिल्कुल भी नहीं लाना और ये रेमेडी आपको स्टोर कर कर के नहीं रखना, आपको हाथों हाथ बनाना है और हाथों हाथ इसे यूज़ करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने एक एक अदद जैसे कि टुकड़े का मैंने अदरक ले लिया है और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। आप चाहो तो इसे नहीं भी काट सकते हो, नहीं भी तोड़ सकते हो, लेकिन मैं इसे अच्छी तरह से कट कर लूँगी। और इसे चूँकि आप देख सकते हो कि अदरक को हमने छील लिया है और छीलने के बाद इसे अब हम क्या कर रहे हैं कि इसे जैसे कि खलबट्टे लेंगे।
तो आप देख सकते हो कि मैंने इसे खलबट्टा लिया है और ले करके अदरक को या तो मैं छोटे टुकड़े कर लूँगी या फिर ऐसे ही इसे कूट लूँगी। तो आप जैसे भी सुविधा हो, जैसे भी आपको समझ में आए वैसे आप कर लेना। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि मैंने इसे छोटे टुकड़ा नहीं किया, इसे डायरेक्टली इसे कूट लिया इसमें। तो इस तरह से ये एक दरदरा सा कूट चुका है। तो आप देख सकते हो इस तरह से इसे कूट लेना है और एक दूसरे बाउल में आप इसे ट्रांसफ़र कर लो या फिर वैसे ही रहने दो। उसके बाद से अब हम लेंगे एक पैन और पैन में ले लेंगे हम पानी। पानी हम बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, एक गिलास लगभग लेंगे, छोटी गिलास से, बहुत ज़्यादा भी बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो मीडियम साइज़ के गिलास ले ले या एक गिलास छोटी गिलास से ले। और इस तरह से इस कुटी हुई अदरक को जो हमने दरदरा टाइप का कूटा था उसे इसमें डाल लेना है। और डालने के बाद इसे अब हमें क्या करना है कि चूल्हे पे चढ़ाना है। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि अदरक बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी यूज़ नहीं कीजिएगा, थोड़ा अदरक यूज़ करना। तो चूल्हे पे चढ़ाने से पहले अब हम क्या करेंगे कि इसमें पत्ते को तोड़ करके इसमें डाल देंगे। पत्ते को सबसे पहले वॉश कर लेंगे, जैसे कि ये कुछ गंदगी होती है तो इसे अब हमें क्या करना है कि वॉश कर लेना है। तो चूँकि आप देख सकते हो कि मैंने पत्ते को पहले ही वॉश कर लिया था और इसे क्लीन करने के बाद अब फिर इसे मैं तोड़ूँगी, छोटे-छोटे टुकड़े करूँगी। चूँकि आपने आप ये सोच रहे होते हो कि अमरूद जो खाने से खांसी हमारी बढ़ती है, वहीं दूसरी तरफ अमरूद के पत्ते की क्यों मैं बता रही हूँ। चूँकि आपको बता दें कि अमरूद खाने से खांसी बहुत तेज़ होती है, लेकिन अमरूद के पत्ते को यूज़ करने से अमरूद के अमरूद के पत्तों को आप इसे अगर आपने रेगुलर तरीके से यूज़ किया तो आपकी खांसी को एकदम से ठीक कर देगा। तो ये खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इस तरह से दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसे हम जैसे कि पकाएंगे। तो एक दो पत्ते और हम मैं रख ले रही हूँ, इसको पावरफुल बढ़ाने के लिए एक दो पत्ते को और मैं रख लूँगी और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लूँगी। चूँकि आप देख सकते हो दोनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है और इसे चूल्हे पे चढ़ा दिया है। चूल्हे पे चढ़ाने के बाद अब इसे हमें थोड़ी देर के लिए पकानी है। चूँकि आपको बता दें कि हमें उस टाइम तक पकानी है जिस टाइम तक इसकी कुटनेस को पानी में ना आ जाए। तो इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं है, कम से कम इसे दो तीन मिनट लगभग, दो एक मिनट लगभग इसे हाई फ्लेम पर पकाना है और दो तीन मिनट लगभग इसे स्लो फ्लेम पर पकाना है। तो इस तरह से हाई फ्लेम पर पहले इसे हम खोल लगाएंगे। चूँकि कोई भी रेमेडी या किसी भी चीज़ को आप पका रहे होते हो तो पहले आपको चाहिए कि हाई फ्लेम पर इसे खोल लगा ले, इसे पका ले थोड़ी देर, उसके बाद से फ्लेम को स्लो कर ले। इस तरह से क्या होता है ना कि जल्दी ये पकने का चांस चांस होता है, जैसे ये खुल जाता है। अब इसमें थोड़ा सा हम लग रख देंगे नमक, चूँकि नमक एक टेस्ट को बढ़ाता है और दूसरी बात है कि नमक भी खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। प्लस में जो हमारे गले में खराश होती है, छाती में जलन होती है या फिर बलगम वगैरह जमी होती है, तो वो भी ये निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इस तरह से अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से खोल लगा लेंगे। चूँकि आप देख सकते हो कलर इसकी कि ये पत्ते की कलर जैसे कि निकल चुकी है और निकल करके ये पानी में सारी इसकी घुटनेस आ चुकी है।
तो अच्छी तरह से ये खोल चुका है और लगभग इसे थोड़ी देर और हम खोलाएँगे और इसकी गुडनेस को निकालेंगे। इस तरह से आप देख सकते हो कि इसे हमने खोला लिया है और ये खोलने के बाद बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है कि इसे किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना, छान लेना है। एक जैसे कि एक ग्लास लेंगे और ग्लास में लेने के बाद इसे एक छन्नी लेंगे और इस तरह से इसे हम छान लेंगे। ये हमारी जो रेसिपी है खांसी के लिए, ये बिल्कुल बनकर के तैयार हो चुका है। तो अब देख सकते हो कि जब ये तैयार हो जाए तो अब हमें इसे क्या करना है कि हल्के हल्के, जैसे बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, ये हल्के जैसे कि हम चाय पीते हैं ना, उससे भी ठंडी लगभग हो जाए और इस तरह से ले करके हम चुस्की ले करके इसे हम थोड़ा थोड़ा करके पिएंगे। सुबह शाम इसे लगभग अब आपको दोनों टाइम पीना है और दोनों टाइम पीने से इसकी जो गुडनेस है, इसकी जो खांसी की जो ये रेमेडीज़ है बहुत पावरफुल है। इसे अगर आपने हफ्ते भर यूज़ किया अपने पिया इसे तो यकीन मानिए खांसी आपकी एकदम से ख़त्म हो जाएगी। इसके असर पहली दफ़ा में ही आपको पता चलेगा और पहली बार में ही आपको बहुत ही आराम मिलेगा खांसी से। इस तरह से आपको क्या करना है कि इसे अपने जैसे कि थोड़ा देर अपने मुंह में रख करके कुल्ली भी करनी है और कुछ पानियों को लगभग इसे पी जाना है। तो आप दोनों ही तरह से यूज़ कर या तो पी लो या कुल्ली कर लो, लेकिन थोड़ा इसे पीना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप इसे पियोगे तो आपके अंदर की जो बलगम जमी हुई है, आपके अंदर जो खराश हो रही है गले में, गले ख़राब है, बहुत ज़्यादा जैसे कि बलगम से आप परेशान हो, तो इस तरह से ये सारे बलगम को निकालने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और आपकी खांसी को, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, दोनों को ही बहुत ही अच्छे तरीके से निकालेगा। चूँकि इससे इसकी जो गुडनेस है ना बहुत ज़्यादा होता है, चूँकि इसे अदरक भी हमारे खांसी को ठीक करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो अदरक जो होता है ये गर्म होता है और गर्म होने के कारण ये हमारे जैसे कि खांसी को एकदम से ठीक करता है। तो इसे आपको सुबह शाम लगभग पीना है, आधी आधी गिलास बना करके, और आधा आपको पी जाना है और आधा से आपको कुल्ली करनी है, जैसे कि पूरे मुंह में घुमाना है। इस तरह से क्या होगा कि जो भी आपके मुंह के अंदर कोई भी अगर जैसे कि खांसी बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है तो खांसी का असर को ठीक करेगा, दूसरा आपके बलगम को ठीक करेगा और और भी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम को ठीक करेगा। तो गले में खराश है, बलगम है, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम है जिसे ये ठीक करेगा। तो इन सारी प्रॉब्लम को दूर करने वाली आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा खास है, इसे आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए क्योंकि खांसी बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि सर्दियों में खांसी का एकदम से ठिकाना बन जाता है और अगर आपने इसे यूज़ किया तो उसकी ठिकाना यहाँ से हट जाएगी। इसलिए खांसी को ख़त्म करने के लिए इस रेमेडी को आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो इस तरह से फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। एक बार मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूँगी कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस करना ताकि कोई भी मेरी अगली वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँच जाए। इसके लिए बाय बाय, टेक केयर।